हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं CHAIPECHARCHA के इस वाले एपिसोड में। मैं 25 ऐसे स्टॉक आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहने वाले हैं। और ये सारे के सारे जो स्टॉक्स मैं बताने वाला हूँ जो January, January 11 तारीख से लेकर January 15 तारीख तक इसमें आप लोगों को न्यूज़ देखने को मिल जाएगी ये सारे के सारे स्टॉक के अंदर। तो ये वीडियो अंदर देखते रहो, आप लोगों को सारी की सारी स्टेप बाय स्टेप वो सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। न्यूज़ भी आप लोगों को कवर करूँगा, कौन कौन से स्टॉक्स है वो भी आप लोगों को 25 के 25 स्टॉक बताऊंगा। और आने वाले समय में जो यार क्वार्टर, दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है 2020 का, तो यार वो भी कौन-कौन सी कंपनियों का इस वाले यार वीक में रिजल्ट आने वाला है वो भी आप लोगों को मैं बताऊंगा। तो ये वीडियो तो देखते रहो, आप लोगों को 110% वीडियो अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले कोरोना के केसेस के बारे में बात कर लेते हैं इंडिया के। तो यहाँ पर आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा बड़ा फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है। आज देखो यार यहाँ पर से यार, हाँ, आप लोग देख सकते हो ये जो यार अच्छा खासा यार ग्राफ है ना नीचे की तरफ जा रहा है, बहुत ज़्यादा ऊपर गया ग्राफ और उसके बाद थोड़ा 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 करके नीचे जा रहा है। और अभी की बात करें तो यार इसमें सडनली यार 2-3 बार अपमूव देखने को मिला है। तो यार आने वाले समय में जो कोरोना की सिचुएशन है कैसी रहेगी, बहुत सारी कंट्री में यार सेकेंड वेव भी आई है। तो यार हमारी कंट्री में सेकेंड वेव आती है तो हमारी इकोनॉमी के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। तो ये आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखने वाली चीज़ है कि आप लोग अपने जो यार आप लोग STOCK MARKET में अंदर डीप में जितना ज़्यादा डीप में आप लोग बाय करोगे स्टॉक्स को उतना ज़्यादा आप लोगों को ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों का STOCK MARKET जो गिरता है क्रैश होता है तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना कि यार जो यार कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं इंडिया के अंदर या सेकेंड वेव आने के चांसेस है कि नहीं, ठीक है। तो वो चीज़ याद रखना। और उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर से यार सबसे पहली जो यार न्यूज़ है बजट आने वाला है, आप लोगों को पता ही है। फरवरी फर्स्ट बताया जा रहा है कि यार फरवरी फर्स्ट को आप लोगों को बजट देखने को मिल जाएगा, बजट आने की स्टार्टिंग है। तो यहाँ पर आप लोगों को यार ये निर्मला सीतारमन है, उन्होंने क्या बोला है, 100 सालों में जैसा आप लोगों ने बजट नहीं देखा ना वैसा आप लोगों को इस साल बजट देखने को मिलने वाला है। तो मतलब यार कुछ यूनिक होने वाला है, कुछ एकदम से घटिया देखने को मिलेगा या कुछ एकदम से अच्छा देखने को मिला, मिलेगा। अभी आप देखते हो यार यहाँ पर से आप लोगों को पता चलेगा। मैं भी अपने वीडियो बनाऊंगा कि यार बजट के बारे में जो डेली थोड़ा-थोड़ा जो चीज़ें लाते रहते हैं बजट के अंदर वो भी आप लोगों को मैं बताता रहूँगा। तो ये वीडियो आप लोग अंत तक देखते रहो। अभी यार डायरेक्टली स्टॉक्स के ऊपर चलता है। तो सबसे पहला स्टॉक है फाइज़र। फाइज़र के ऊपर आप लोग ध्यान रखना क्योंकि यार इसकी भारत बायोटेक वाली जो यार इसकी कोवैक्सीन है, तो यार भारत कोवैक्सीन करके इसका जो नाम है, तो ये बुरी बुरी यार इंडिया में स-, आप लोगों को यार सोलह, सोलह January से इसकी यार, आ, जो यार डोजेस है वो देना स्टार्ट करने वाले हैं हम, इ-, जो इंडिया की गवर्नमेंट है वो। तो यहाँ पर आप लोग इस वाले शेयर के ऊपर ध्यान रखना, आप लोगों को अच्छी खासी अपमूव देखने को मिलने वाली इस शेयर के अंदर। और इस शेयर के रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ आती है वो भी आप लोगों को मैं कवर करूंगा। तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। उसके बाद है एस्ट्राजेनेका फार्मा इमरजेंसी यूज़ के लिए, इमरजेंसी यूज़ के लिए इस वाली जो है इनकी जो वैक्सीन है इसको भी इंडिया से अब अप्रूवल मिल गया है। अब यार वन वीक पहले ही मिला था, पिछले वाले जो मैंने CHAIPECHARCHA में मैंने ये चीज़ कवर भी की थी, तो ये भी आप लोग ध्यान रखना एस्ट्राजेनेका इंडिया। और जो कोविड से रिलेटेड जो भी कंपनियां हैं वो भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि यार यहाँ पर से यार Snowman लॉजिस्टिक यार वैक्सीन को यार सप्लाई करने में, वैक्सीन को सप्लाई करने में एक जगह से जगह से दूसरी जगह पर, मतलब यार मुंबई से दिल्ली, दिल्ली से मुंबई, ऐसे तो यार प्लेन में जाती है, जो जो यार कंपनी है प्लेन में ले जाती है, पर जो यार मुंबई मुंबई या दिल्ली में अलग अलग जगह में अलग अलग एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है जो वैक्सीन को अलग अलग एरिया में, उसके लिए Snowman लॉजिस्टिक। और यहाँ पर से यार आप लोगों को मैं दूसरी कंपनी पे दिखा देता हूँ ब्लू स्टार, इन लोगों के पास कोल्ड स्टोरेज है और कोल्ड स्टोरेज वाले ट्रक्स भी है, ठीक है। तो वो ट्रक्स क्या करेंगे, अलग अलग जगह अलग एरिया में जाके वैक्सीन को प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आप लोग नेक्स्ट स्टॉक क्या ध्यान रख सकते हो, PVR के ऊपर ध्यान रखना और उसके साथ साथ आइनॉक्स के ऊपर ध्यान रखना। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यार यहाँ पर से यार जो फिल्म्स हैं वो आना शुरू होने वाली है। मेरे को लग रहा है नेक्स्ट मंथ से या आप लोगों को फेब्रुआरी स्टार्टिंग से ही आप लोगों को नई नई फिल्म्स आना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे बड़ी बड़ी फिल्म्स की बात करें तो यहाँ पर यार एक तो आप लोगों को मेरे से तो ज़्यादा ही पता होगा क्योंकि मैं इतना ज़्यादा फिल्म नहीं देखता हूँ। तो यहाँ पर सर के जी एफ टू की बात करें तो के जी एफ टू का भी टीज़र आ गया है और उसके साथ साथ जो यार महाभारत करके भी एक मूवी है वो भी आ रही है। बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी जो मूवी है जो आप लोग बोल सकते हो कि यार गोल्डन जुबली टाइप नहीं टाइप की आप लोग मूवी बोल सकते हो, जो बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी मूवीज़ होती है, तो वो भी आने वाली है। तो ये आप लोग ध्यान में रखने ये स्टॉक्स, क्योंकि यार आने वाले समय में इस क्वार्टर में आप लोगों को ज़्यादा कुछ तेज़ी नहीं देखने को मिलेगी रिजल्ट में, पर आने वाले क्वार्टर के रिजल्ट में ये जो दोनों कंपनी बताई आइनॉक्स और उसके साथ साथ PVR, इसके ऊपर आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना, क्योंकि यार ये पूरा वीक तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा तेज़ी में देखने को मिलने वाला है। क्योंकि यार जो यार वैक्सीन भी यहाँ पर यार डोज भी यार यहाँ पर से सप्लाई हो रहा है, तो इसकी वजह से यहाँ पर से आप लोगों को आने वाले समय में तेज़ी देखने को मिल जाएगी। और अभी हम बात कर लेते हैं आई I R C T C के बारे में। I R C T C को मैंने इसलिए रखा है इस लिस्ट के अंदर क्योंकि आने वाले समय में यही एक स्टॉक है जो यार बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर से यार प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि यार जो भी वैक्सीन लेगा ना, जो भी वैक्सीन लेगा तो वैक्सीन क्या करेगी कि यार जो लोगों को जो लोगों की जो यार तकलीफ़ है, कोरोना की जो तकलीफ़ है वो दूर करेगी। और जैसे जैसे वैक्सीन और वो सारी चीज़ें अच्छी होती जाएगी वैसे वैसे सो ट्रैवलिंग स्टार्ट हो जाएगी। और ट्रैवलिंग स्टार्ट होगी तो यार सबसे ज़्यादा ट्रैवलिंग बात करें तो इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्रैवलिंग ट्रेन से होता है, तो I R C T C को डायरेक्टली फ़ायदा हो जाएगा। ये चीज़ याद रखना आप लोग, I R C T C के ऊपर ध्यान रखना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टॉक है। और उसके बाद है आप लोगों को इस वीक में जो यार Future Retail के ऊपर ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर से यार Future Retail के ऊपर कभी ना कभी यार ऐसी न्यूज़ आने ही वाली है, मैं पहले भी बोल रहा हूँ और अभी भी बोल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सर क्या न्यूज़ है कि रिलायंस ने और रिलायंस ने Future Retail को ख़रीद लिया, ऐसे वाली जो यार न्यूज़ आने ही वाली है। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ? क्योंकि यार Future Retail अभी यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में फंसा हुआ है। आने वाले समय में आप लोगों को ये प्रॉब्लम में से निकल जाता है ये शेयर, और ये ये शेयर की जो भी कंपनियाँ हैं ये कंपनी बिक जाती है रिलायंस को, तो बहुत ज़्यादा आप लोगों को इसमें तेज़ी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर से नेक्स्ट शेयर है एवेन्यू सुपरमार्ट। भाई डीमार्ट का रिजल्ट आ चुका है, आप लोगों को मैंने बताया था, इसका वीडियो भी मैंने बताया हुआ है, आई ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक करके देख सकती हो। वहाँ पर यार आप लोगों को मैंने जितना सोचा था इससे बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आया है, तो आने वाले समय में और भी तेज़ी देखने को मिलेगी। और इस शेयर ने जब से लॉन्च हुआ है ना तब से लेकर 300% से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया है। तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को, 300% तो नहीं, सॉरी 500%, मतलब यार ऑलमोस्ट आप लोगों के जो पैसे है 500% जितना रिटर्न दिया है। तो मेरे को यार ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में। नेक्स्ट शेयर है रिलायंस इंडस्ट्री। जैसे कि यार रिलायंस इंडस्ट्री की बात करें तो ये तीन प्रॉब्लम से गुजर रही है अभी। एक सबसे पहला प्रॉब्लम है Future Retail और Future Retail और अमेज़न वाली जो डील है वो नहीं हो पा रही है, उसकी वजह से ये शेयर ऊपर नहीं जा पा रहा है। उसके बाद सेकंड जो है जो न्यूज़ है वो है फार्मर्स का प्रोटेस्ट, जो यार फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के अगेन, उसकी वजह से। और तीसरी न्यूज़ है जो यार जो यार स्टेक्स बेचा जा रहा है रिलायंस इंडस्ट्री का बीस परसेंट स्टेक जो यार आ, क्या बोलते हैं बाहर के जो अरबी जो लोग होते हैं उसकी कंपनी का नाम मेरे को मालूम नहीं है, पर 20% स्टेक जो ख़रीदने वाले हैं अरब वाले, तो वो आप लोगों का अच्छी तरीके से सक्सेसफुल हो जाती है सारी की सारी डील्स, तो आप लोगों को 2500 का टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर आप लोग फोकस करना, आने वाले समय में तेज़ी देखने को मिलेगी। उसके बाद है T C S, Tata consultancy services, इसके ऊपर आप लोग ध्यान देना क्योंकि यार ये जो यार अब पहला फर्स्ट शेयर है जो यार आईटी सेक्टर का फर्स्ट शेयर है जो इतना ज़्यादा बड़ा है और इसका रिज़ल्ट अनाउंस हो चुका है। और इसके रिज़ल्ट की बात करें तो यार सब लोगों के एक्सपेक्टेशन से तो यार थोड़ा कम आया है, ये मैं अपनी ओनेस्ट ऑनेस्टली से मैं बता देता हूँ। मेरे को जितना सोचा था कि यार मैंने सोचा था कि यार ये बहुत ज़्यादा, इससे थोड़ा ज़्यादा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा, अच्छा रिज़ल्ट, तो यार उससे थोड़ा कम आया है पर अच्छा तो रिज़ल्ट है ही, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लोग फोकस तो करना ही, पर उससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा फोकस किसके ऊपर करना है पता है, क्योंकि यहाँ पर से विप्रो के ऊपर करना और उसके साथ साथ इन्फोसिस और उसके साथ साथ I H T C HCL Technology. तो यहाँ पर से आप लोग ये तीनों के तीनों स्टॉक के ऊपर करना है, क्योंकि यार आईटी सेक्टर के सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया और सबसे बड़े शेयर्स के मैं आप लोगों को यार ये पूरी पूरी लिस्ट मैंने बताई। तो यार ये पूरी पूरी यार आने वाले समय में इसमें भी आप लोगों को रिजल्ट्स देखने को मिलने वाले हैं। और विप्रो की बात करें विप्रो की, तो मेरे को तो यार इसमें 250 से भी ज़्यादा का लेवल देखने को मिल रहा है आने वाला फ्यूचर का, तो ये चीज़ याद रखना। उसके बाद आप लोगों को यार HCL Technology और वो सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखना, क्योंकि इससे इसके भी रिजल्ट आने वाले हैं आने वाले टाइम में, ठीक है। उसके बाद है Rail Vikas Nigam.
Rail Vikas Nigam कांस्टेंट फोर दिन से, चार दिन से आप लोगों को यार अच्छी खासी तेज़ी के साथ ये बंद हो रहा है। और इसकी यार आप लोग देख सकते हो आठ तारीख को, आठ तारीख को शुक्रवार को ये सोलह परसेंट का रिटर्न दिया है जो इसके इन्वेस्टर है उनको। और ये मेरे पोर्टफोलियो में भी है और आगे के बहुत सारे स्टॉक्स जो गए ना यहाँ पर ये सारे, तो वो भी मेरे पोर्टफोलियो में है, तो आप लोगों को फ़ायदा होगा। और अब मैं भी बोल रहा हूँ मेरे को भी फ़ायदा होगा और आपको भी फ़ायदा होगा जो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए हो। तो मैं डेली भी वीडियो बनाता हूँ, डेली जो यार स्टॉक्स भागते हैं ऐसे वाले सोलह सत्रह परसेंट वाले, वो भी आप लोगों को मैं बताता रहता हूँ, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक के बारे में। नेक्स्ट स्टॉक है क्यों ये RVNL के ऊपर ध्यान रखना, क्योंकि बजट आने वाला है और बजट में ऐसे वाले जो यार रेल जो सेक्टर पूरा पूरा पीट चुका है बज ये कोरोना के कारण, तो इसमें आप लोगों को राहत देखने के लिए राहत पैकेज के रूप जैसा आप लोगों को पैकेज देखने को मिल सकता है अच्छा वाला। अभी हम बात कर लेते हैं T T M L, Tata tele service. Tata tele service के ऊपर क्यों ध्यान रखना है, क्योंकि यार इसकी सुपर ऐप आने वाली है और सुपर ऐप ना ऐप का अनाउंसमेंट इन्होंने क्या बोला था 2021 में, 2021 में सुपर ऐप आने वाली है। और ये चीज़ याद रखना, सुपर ऐप आ जाती है ना तो इससे ज़्यादा फ़ायदा किसी भी और शेयर को नहीं होगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ वो आप लोगों को जानना है, ये क्या काम करती है सर्विस, ये कंपनी क्या काम करती है, तो ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक करके देख सकती हो। अभी हम बात करते हैं shipping corporation of India. Shipping corporation of India जो यार कंपनी को सेल किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, पूरी के पूरा हिस्सा बेचा जा रहा है गवर्नमेंट का। तो इसमें आप लोगों को क्यों तेज़ी देखने को मिलेगी, ऐसा तो मेरा तो ऐसा मानना है ये 110 का लेवल, 110 का लेवल ये दिखाएगा आने वाले टाइम में। तो इसका आप लोग बाइंग करना चाहते हो तो कर सकते हो, मेरे को तो कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को यार ज़्यादा फ़ायदा लेना है तो आप लोग डीप पर बाई करना, नहीं करते वरना तो आप लोग अभी, अभी नहीं बाई करना चाहते तो भी कर सकते हो, ठीक है, ये आपकी मर्ज़ी है। अभी हम बात कर लेते हैं हाँ फर्टिलाइज़र स्टॉक के बारे में, क्योंकि यार अभी यार फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा है और उन लोगों के लिए कुछ अच्छा, कुछ अच्छा करने के लिए, फार्मर्स को खुश करने के लिए यहाँ पर से यार ट्रैक्टर्स जो है ट्रैक्टर वाला सेक्टर है उसके ऊपर ध्यान रखना, जो है ट्रैक्टर्स बनाती कंपनी है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से आप लोग फर्टिलाइज़र वाली का जो कंपनी है, जैसे कि यार FACT है, जो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फर्टिलाइज़र एंड केमिकल, ये वाला जो है कंपनी है ना उसके ऊपर ध्यान रखना। और उसके साथ साथ deepak fertilizer, मतलब यार आप लोग ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ ये दोनों कंपनियाँ और भी बहुत सारी कंपनियाँ हैं, उन सारी की सारी कंपनियों के ऊपर आप लोग ध्यान रखना, क्योंकि यार आप लोगों को उसके, उसके अंदर आप लोग को आने वाले समय में तेज़ी देखने को मिल जाएगी। अभी तो अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट ईयर के बारे में। उसके बाद है ट्रक मैन्युफैक्चरिंग की जो भी कंपनियां हैं उसके ऊपर आप लोग ध्यान रखना। ट्रक मैन्युफैक्चरिंग क्यों कि यार ये ट्रक, ट्रक और ट्रैक्टर ये दोनों की दोनों मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां ना, जैसे कि यार यहाँ पर से ट्रैक्टर तो जो है टाटा मोटर्स नहीं बनाती है पर ट्रक बनाती है, तो ट्रक के ऊपर ध्यान रखना, क्योंकि यार जो यार बजट आने वाला है, बजट में आप लोगों को अच्छी खासी जो है फार्मर्स को बहुत ज़्यादा और ऑटो सेक्टर को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखा जाएगा मेरे हिसाब से। तो आने वाले समय में ऑटो सेक्टर और फार्मर्स के ऊपर आप लोगों को यार अच्छा खासा बजट देखने को मिलेगा। तो यार इस, इसमें ये सारे के सारे स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिल सकती है। उसमें है टाटा मोटर्स, उसी के बाद है यहाँ पर से नीचे की तरफ अशोक लेलैंड, उसके बाद अशोक लेलैंड, उसके बाद यहाँ पर से यार है महिंद्रा एंड महिंद्रा, और उसके बाद है यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो आइशर मोटर, उसके बाद है यहाँ पर से जरा एशियन एशियन मोटर वर्क, उसके बाद है हिंदुस्तान मोटर्स, उसके बाद है फोर्स मोटर्स, उसके बाद है भारत बेंज, उसके बाद है वोल्वो ट्रक्स, उसके बाद नेक्स्ट और लास्ट आ, ये पूरा पूरे ये कंपनी है, पता नहीं यार ये कंपनी तो शायद Stock MARKET में लिस्टेड नहीं है। इनमें से बहुत सारी कंपनियां Stock MARKET में लिस्टेड नहीं होगी, पर कुछ कुछ जो कंपनियां हैं वो जैसे कि यार अशोक लेलैंड और उसके साथ साथ टाटा मोटर्स जैसी कंपनियां, आइसर मोटर जैसी कंपनियां, इसके ऊपर आप लोग फोकस करना। अभी हम बात कर लेते हैं कौन कौन सी कंपनियों के रिजल्ट आने वाले हैं आने वाले वीक में, मतलब यार ग्यारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक, ठीक है। पंद्रह तारीख का आप लोगों को कौन कौन सी कंपनियों के रिजल्ट आने वाले हैं। तो यहाँ पर यार ग्यारह तारीख में आप लोगों को कुछ ज़्यादा अच्छी कंपनियों की, जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती है, उनका कोई भी रिजल्ट नहीं आने वाला है ग्यारह तारीख को। पर यहाँ पर आप लोग नीचे की तरफ चलते हो तो यहाँ पर आप लोगों को यार जो कंपनियाँ है जो आप लोग बारह तारीख को आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो एक तो इंडसइंड बैंक, इंडसइंड बैंक की बात करें और इंडियन बैंक की बात करें, कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें, यहाँ पर से आप लोगों को और भी टाटा एलेक्सी, टाटा एलेक्सी बैंक की बात करें और टाटा एलेक्सी नहीं सॉरी यार बैंक नहीं है, टाटा एलेक्सी की बात करें और उसके साथ साथ यहाँ पर से और भी शेयर्स है वो आप लोगों को मैं बताता हूँ। ये तेरह तारीख के जो यार सारे के सारे कंपनियाँ मैंने बता दी जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं। सॉरी यार ये इंडसइंड बैंक नहीं है, ये इंडियन बैंक करके ये बैंक है, इंडसइंड बैंक का यार ये जो बारह तारीख को रिजल्ट नहीं आने वाला है, ठीक है, मेरे इससे गलती होगी तो ये चीज़ याद रखना आप लोग इंडसइंड बैंक ये मत समझना, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पेज में, आप लोगों को पंद्रह तारीख तक के सारे के सारे स्टॉक्स मैं दिखा देता हूँ कौन कौन से रिजल्ट आने वाला है। जी टी पी एल है यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों का ये पूरा पूरा ये आप लोग देख सकते हो, आप लोग देख सकते हो इन्फोसिस है, ये इन्फी करके है जो यार ये इन्फोसिस है। और उसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को विप्रो देखने को मिल जाता है, आ, एच, आ, उसके बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पर से टाटा, टाटा करके ये भी एक कंपनी है टाटा वालों की। उसके साथ साथ आप लोगों को यार पंद्रह तारीख की बात करें, बहुत सारे शेयर्स है जो यार आप लोग देख सकते हो। पंद्रह तारीख को जो PVR आप लोग मैंने बोला, उसके साथ साथ L N T finance, S G, H C L tech technology, H C L technology और उसके साथ साथ हैथवे, हैथवे जैसी बहुत सारी। उसके बाद यहाँ पर सर बिरला मनी करके एक कंपनी है, उसका भी यहाँ पर से रिजल्ट आने वाला है। तो ये सारी की सारी जो कंपनियाँ हैं जो यार आप लोगों को पंद्रह तारीख को रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। और भी यहाँ पर आप लोगों को कंपनियाँ देखने को मिल जाएगी, ये सोलह सत्रह तारीख की कंपनियाँ हैं, तो आप लोगों को वो नेक्स्ट वीक में मैं कवर करूँगा। पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सोलह सत्रह तारीख मतलब यार नेक्स्ट संडे, और वहाँ पर आप लोगों को कौन कौन सी सोलह तारीख को H D F C bank की, और उसके साथ साथ आप लोग नीचे की तरफ जाते हो, जो भी आप लोग बड़ी बड़ी कंपनियों में इन्वेस्ट, छोटी बड़ी कंपनियों में इन्वेस्ट करा हुआ है वो आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर से आप लोग चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो कंपनियाँ हैं, ट्राइडेंट का भी यार अठारह तारीख को रिजल्ट आने वाला है। तो ये सारी की सारी कंपनियाँ मैंने बता दी जो आने वाले समय में रिजल्ट देने वाली है। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक मारो, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब मारो। ऐसे मेरा वीडियो कंटेंट देखना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहो। बेल आइकन दबा के। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट में। Good bye.